जब अमिता बचन का बुरा वक्त चल रहा था तब अमिता बचन ने धीरुबाई अम्मानी का ये किस्सा सुनाया अमिता बचन पर करोडों का कर्ज हो गया था उनकी कमपनी गाटे में चल रही थी कमाई के सब रास्ते बंद हो गए थे तब धीरुवाई अम्मानी को यह बात पता चली बिना किसी के जाने उन्होंने अपने चोटे बेटे अनिल अम्मानी को बलाया अनिल अम्मानी अमितावचन के दोस्त है फिर धीरुवाई अम्मानी ने अनिल से कहा इसे कुछ पैसे दे दो इसका बुरा वक्त चल रहा है अनिल ने यह बात जाकर अपने दोस्त अमिता बच्चन को बताई जितना वो पैसा देना चाह रहे थे उससे अमिता बच्चन की सारी प्रिसानी हलो जाती लेकिन अमिता वचन ने पैसा लेना ठीक ना समझा भाद में अमिता वचन को काम मिलना शुरू हो गया और उन्होंने दीरे-दीरे अपने सारे करजे चुका दिए एक दिन दिरुवाई अम्मानी के घर पर पार्टी शुरू हुई अमिता बचन भी अपने दोस्तों के साथ गए बड़े बड़े व्यापारी और बड़े अधिकारी लोग पार्टी में आई हुए थे उपर रूम में एक टेबल थी वहाँ पर बड़े बड़े लोग बैठे हुए थे दीरुवाई अम्मानी ने अमिता बचन को अपने पास बलाया और बैठा लिया दीरुवाई अम्मानी ने वहाँ पर सभी के सामने अमिता बचन की तारिफ की और बोले यह वह लड़का है जो गिर गया था और अपने मेहनत के बल पर उठा है यह सब शुनकर अमिता बच्छन बहुत खुश हुए यह पूरा किस्सा अमिता बच्छन ने अपने एक इंटर्विव में बताया और बोला उनके यह सब्द हजारों गोना अच्छे थे जो पैसा वो मुझे मुझे मुसीबक्त के वक्त देने वाले थे दीरुवाई अम्मानी और अमिता बच्छन का यह किस्सा आपको कैसे लगा केमेंट में जरूल बताएं और ऐसी जानकारी के लिए में चैनल को सब्सक्राब कीजिए लाइक कीजिए सेर कीजिए के बाइबाएं टेक कियर